आप सबका बहुत स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल हीलिंग पस्टिपल सेवन में आई देख लेते हैं आज की दिन के लिए आपके स्प्रिट काइड आपको क्या मेसेज दे रही है लाइप की किसी एरे में आपको गाइड कर रही है और आपको क्या बताना चाहते हैं उस अभी दके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप मेरे वींडियो से देखते हैं तो प्रिस्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थो कि आप की सीउ यूडियओ से तो पता रहे हैं थो इस ऊठेही है कि आपके गाइये .... तो थोड़ा सा स्टीक सा कॉपरेट कीजिए का तो दा चैरियाट का कार्ड ये बता रहा है कही ना कहीं आप ना लाइफ की चीजों को बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं ये लाइफ में जो भी आपका टाइम पिरिड चल रहा है इसमें आप कुछ बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं कुछ बैलेंस ढूंड रहे हैं अपनी कोई लडाई जीतना चाहते हैं अपनी कोई जंग जीतना चाहते हैं किनी चीजों को लेके आप आगे बढ़ना चाहते हैं सोच रहे हैं कि किस तरह से आप कौन सी चीज़े कर पाएंगी कौन सी नहीं इस वक्त आपके spirit card आपको यहाँ बहुत strongly यह बताना चाहते हैं कि life में आप जो भी लड़ाईयां लड़ रहे हैं जो भी परिशानियां जेल रहे हैं उनमें आपको support किया जा रहा है कही ना कहीं आपको guide किया जाता है आपको बताया जाता है कि आपको क्या करना चाहिए किस तरह से करना चाहिए और आप क्या क्या कर सकते हैं हो सकता है कभी कभी आप अपनी negativity के कारण या आप negative thoughts के इतने ज़्यादा हावी हो जाने के कारण उन बातों को समझ नहीं पाते हूं, उन चीजों को देख नहीं पाते हूं, उस bright light को नहीं देख पाते हूं, जो कि आप तक भेजी जा रही है, या आपको वो रास्ता दिखाया जा रहा है, जो अंदकार से बरा हुआ है, इस तरह का message आ रहा है, आपके spirit guide का, यहाँ पे आपक का करना ही आपको आगे लेके जाएगा, आपने से कुछ लोग यहाँ पे ऐसे जरूर होंगे, जो कि अपनी life में एक balance बना कर चलने की भरपूर कोशिश कर रहे होंगे, आपके spirit guide यहां मुझे ऐसा बता रहे हैं, क्योंकि life ने आपको बहुत कुछ सिखाया है, जो चीज़े भी आपके साथ में हो रही है, जो चीज़े आपके साथ में हुई है, उनमें कही न कहीं आपको अपने आपको protect करके चलनी की जरूरत है, अपने आपको balance करके चलनी की जरूरत है, लाइफ में कुछ ना कुछ आपकी ऐसा हुआ है, जिसमें किसी ने आपको hurt किया है, या आने वाले समय में भी आपको यही करना चाहिए कि आपको लाइफ के जो भी आपके spirit guide बता रहे हैं कि आने वाले समय में भी अगर आपको ऐसा लगता है कि लाइफ आपके हिसाब से नहीं चल रही है या लाइफ में बहुत सब नहीं हो रहा है जो कि होना चाहिए तो उसमें आ आपको ध्यान देना चाहिए आपको कि आपके लिए चीजे किस तरह से हो रही है जो लाइफ है आपके सामने किस तरह से खुल रही है आने वाले समय में ये आपको बहुत जादा ध्यान देनी की ज़रूरत है आपका जो जहां पर आपके स्प्रिट कायट कह रही है कि अपनी जो भी लाइफ में चीजे हो रही हैं, अगर आप उन चीजों को जीत नहीं पा रहे हैं, या उन चीजों में उस तरह से आपके लिए नहीं हो रहा है, जिस तरह से आपने सोचा था, तो आप इस चीजों से अगर निकलना चाहते हैं, तो आपको लाइफ की bright side पर ही focus करना होग तब ही आपको जो help मिल रही है, जो रास्ता दिखाया जा रहा है, आप उसको देख सकते हैं, उस पे चल सकते हैं, उनको अपना सकते हैं और वो चीजे कर सकते हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है मन आपका आने वाले समय में बहुत ज़्यादा शांत रहेगा, यानि कि आप हो सकता है कि थोड़ा सा आप depression फिल करें, हो सकता है आप थोड़ी से negative हो जाएं, लेकिन जो ये life आपके चल रही है, इसमें अपने negative और positive जो चीजे हैं, उनको balance करने का कम आपको ही करना होगा थोड़ा सा अपने heart को open करने से पहले आपको ये aware रहना चाहिए, कि कहीं आपको कोई धोका तो नहीं दे रहा, किसी तरह का कोई नुकसान तो नहीं कर रहा आपकी जो भी spiritual awakenings हैं, यहाँ पर आपके spirit guide मुझे बता रही हैं, जो भी आपके spiritual awakening हैं, वो इनी रास्तों से हो रही है, यानि कि अगर कुछ चीजे ऐसी हैं, जो life में आपको दुख दे रही है, या आपको तकलीप दे रही है, तो आपको ये बताने के लिए ही है यानि कि जैसे कि soul की कुछ journey होती है, उस journey में आपको अलग-अलग experience लेने होते हैं, आपके कुछ सबग सीखने होते हैं, आपको कुछ अनुभव लेने होते हैं, ताकि आपकी जो journey है आगे बढ़ सके, soul को, हर soul को हर तरह का experience लेना ही होता है, तो हर इंसान की जो soul होती है, व कोई दूसरा इंसान दूसरे लेवल पे हो सकता है, कोई 78 लेवल पे हो सकता है, कोई 80 लेवल पे हो सकता है, तो हर इंसान का अपना एक अलग अलग लेवल है, जो कि अपनी प्रस्तितियां, अपने हालात, अपनी चीजें देखते हुए, उन चीजों तक पहुशने की कोशिश कर रही है यनि कि आपको हर लेवल से गुजरना होगा, हर experience लेना होगा आपको जरनी को complete करना होगा तो उसके लिए यह बहुत ज़रूरी है यह जिन्दगी जीने में जो आपको experiences मिलते हैं यही आपकी soul की growth में काम आते हैं कुछ सबक छोटे होते हैं, कुछ सबक बड़े होते हैं लेकिन वो सबक होते हैं जिन्दगी के लिए तो यहाँ आपके spirit guide आपको यही बताना चाहते हैं कि जो कुछ भी sorry यहाँ पे ना मुझे बोलते होई दिक्कत हो रही है तो ऐसा मुझे महसूस हो रहा है कि आप में से कुछ लोग अपनी बात खुल के नहीं कह पाते होंगे अपनी बात कहने के लिए आपको शब्द नहीं मिलते होंगे दिमाग में आपके बहुत कुछ चलता होगा क्योंकि इस वक्त मेरे माइंड में बहुत सारे थौट्स चल रही है लेकिन मैं आप तक कनवे करने में मुझे दिक्कत हो रही है तो जरूर आप लोगों की एनरजी से मैं कनेक्ट हो रही हूँ तो डेफिनिटली आप में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो खुलके अपनी बात नहीं कह पाते होंगे अपनी चीज़े अपने दिल नहीं खुल पाते होंगे अपने दिल के हालातों को नहीं बता पाते होंगे अपने अंदर ही अंदर उन चीज़ों को घूट पी लेते होंगे अपनी बाते कहने में दिक्कत महसूस होती होगी अपनी जो हालात हैं आपके अपनी जो हालातों का आप सामना करते हैं आप अपनी तकलीफे अपनी परिशानिया नहीं बता पाते होंगे और वन चीजों को चुपचाप अंदर ही अंदर झेलते होंगे क्योंकि कुछ लोगों के साथ ऐसा होगा कि आप उस situation में नहीं है कि आप पता सकें और कुछ लोगों के साथ ऐसा होगा कि आपके आसपास वो लोग नहीं है जिनके साथ आप अपना heart share कर सकें तो यहाँ पर मुझे इस तरह की energy बहुत strong आ रही है आप में से कुछ लोगों को अपने throat चक्रापे काम करने की नीड है यानि कि अपने आपको express करने की नीड है अपनी बातों को बोलने की नीड है ताकि आप उन चीजों को clearly बोल सकें जो कि आप कहना चाहते हैं या आपकी दिल में है अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी बाते सुनने के लिए आपके पास कोई नहीं है आपका दिल हलका करने के लिए आपके पास कोई नहीं है तो आपको यही कोशिश करनी चाहिए कि आप उन बातों को कहीं पे लिखें और उन चीजों को फिर आप जला दें या पिर उसको पाड़ के पहिंग दें ताकि आपका दिल कहीं न कहीं हलका हो जाए आपका मन हलका हो जाए और आप उस नेगेटिव एनर्जी से या उन एनर्जी में ना रहें और उनसे बाहर निकल जाएं जब नहीं होती तो सिर्फ हम इच्छाओं में ही जीते हैं यह कह रहा है कि आपके डिजायर क्या है और उसके बाद पूछे कि वाकि में आपको किन्चीजों की जरूरत है यानिकी पहले पूछे कि आपकी क्या इच्छा हैं, मतलब क्या आपकी इच्छा हैं, फिर अपने आप से पूछे कि कि आपको वास्तार में किस चीज़ की जरूरत है, यहाँ पे एकाड़ आपको यह बोढ रहा है, कि तो आप यह देख पाएंगी कि जो कुछ चीज़ों कि आ आप डिसायर कर रहे हैं वो आपके लिए उतनी वैल्यू नहीं करती है जितना कि आप रियल में सोच के बैठे थे जितना आपने उन्ची जो के लिए सोच रखा था कि यह हमें इतना ज़्यादा वैल्यू करती है यह हमारे लिए इतनी ज़्यादा ज़रूरत है इस इच्छा क वोली करने के लिए, तो यहां पे तो यहां पे यह कह रहे हैं कि आपको जल्दी समझ में आ जायगा कि आप अपने पावर कैसे लूस करते हैं तो यहां पे मैं आपको जарूरीख बात बोलूँगी ये कार्ट इस कार्ट के बारे में बोल रहा है कि आप जब अपने past को ही लेकर बैठे रहते हैं जब आपके past के relations होते हैं या कोई ऐसी घटनाई होती हैं जिन में आप struck रहते हैं जिन से आप भार नहीं निकल पाते हैं और उसको देखकर ही आप उन चीजों को पाने की इच्छा करते रहते हैं लेकिन आपको जरूरत जरूरत को पुरा करने के लिए हम उसकी तरफ नहीं देखते यहीं इनसान की जीवन में सबसे बड़ा कारण है जो वो अपने आपको खुश नहीं महसुस कर पाता वो यह महसुस करता है कि वो अब हार किया तो अगर आने वाले समय में आपके साथ कुछ ऐसा होता है कि आप अपने आपको हारावा महसुस करते हैं अपने आपको परेशान महसुस करते हैं तो आपके spirit guide आपको यहाँ पर यहीं कहना चाहते हैं कि अपनी power को lose नहीं कीजे अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल कीजे अटेश्मेंट से थोड़ा सा दूर रहिए ताकि वो चीज़े आपक लाइफ की जरने में एक S smoothly उस जरने को कर सकी ना कि उसमें रोडे एक को अटके तो हो आपको अपनी स्प्रिट कायर की गाइफ समझ में आई हू पसंद आ यू समझ आई हू फसंद आई हू तो वीडियो को तो बैक जरूर कीजेगा कमें बॉक्स में जरूर बताहिएगा किस से आप कितना जोड़ पाए और किस तरह से जोड़ पाए थैंकि तो वेरी मुच मेरे चनल पर आने के लिए आप काने मला सभी बहुत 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 शुबहू और ब्लेस यौल